अगर Instagram के अंदर अगर आपको यहां पर notes का feature नहीं मिलता तो guys इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे लाना है आपको तो इस वीडियो को ध्यान से दिएगा, skip मत किजिए, अगर कई zip skip करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा, मैं step by step आपको बताऊँगा तो इस steps कब को कर लेना है, feature को लाने के लिए, अगर आप इस channel बना है, तो इस channel को subscribe कर लेजे और इस video को like कर लेजे, तो चलिए शुरू करते है, तो यहां पर guys आपको क्या करना होगा, यहां पर simply यहां पर back आजाना है, इसके बाद यहां पर आपको आपके profile पर जाना होग फिर यहां पर आपको settings में चल जाना है, settings में जाने के बाद यहां पर आपको गया करना होगा guys, यहां पर आपको account में जाना होगा, यहां पर आपको नीचे आना होगा, यहां पर आपको एक option मिल जाएगा, switch account type, या फिर इसके बजाए आपको एक option आएगा, switch to professional account ऐसा दिख कर लीजे बिजनस या फिर प्रोफेशनल अकाउंट और याद रखे गाईस आपको जो यहां पर इंस्टाग्राम अकाउंट है वह प्राइवेट नहीं होना चाहिए और परसनल अकाउंट नहीं रहना चाहिए गाईस इन बातों का आपको ध्यान रखना होगा तो आपको इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है इंस्टाग्राम को अपडेट करने के बाद का इस आपको अपना जो फोन है वह एक मतबार रिस्टार्ट कर लेना है restart करने के बाद आपको instagram के अंदर छाल जाना है फिर यहां पर आपको of three lines के पर click कर लेना है इसके बाद settings में चल जाना है इसके बाद account में चल जाना है फिर देखना होगा गईज आपको कि आपका account professional हो गया या नहीं इसके बदाग आजयाना है अगर आप यह प्रोफेशनल अकाउंट या फिर बिजनेस अकाउंट में कर लेते हैं और आपकी प्रोफाइल आपका अकाउंट तो प्राइविट नहीं होता तो आपको फीचर यहां पर मिल जाएगा यहां पर अभी आपको बताऊंगा मैं जैसे आप मेसेजस में जाएंगे तो यहां पर आपको यहां पर नोट का फीचर आज चुकाएगा आज आपको आई से करके आप इसली ला सकते हैं तो उम्मीद करता होंगा इसे आपको वीडियो अच्छा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को करना देले, thank you very much